वेल्कम बैक एब्रेवन वेल्कम टो सिर्वल सर्विसेश टड़ी देखे यूपी एससी प्रवलिम्स 2020 के टेस्ट से रिज़ चल ले थी 92 टेस्ट कंप्रीट होगे थे कल तक यह है टेस्ट नमबर 93 इंपोर्टन होंगे प्रश्ण फोकस है करेंट अफेर्स के प्रश्णों प देखे यह समय कम है हर दिन मियार्ट करते हैं 126 यह 150 दिने च रिज़ार्ट बना कर पड़िये अपना समय निकालके ड्रैक पैसेज किन दो महासागरों को आपस में जोड़ता है यह जोड़ता है अटलांटिक ऑसियन और पैसिफिक को जोड़ता है ड्रैक तो ड्रैग पैसेज दक्षण अमेरिका के दक्षण तम बिंदू के फॉर्न तथा पश्चमी अट्लांटिक प्रायदीब के मत हिस्थित है यह पूर्ब में अट्लांटिक महासागर और पश्चम में परसांत महासागर को आपस में जोड़ता ते सी करक्ठ है Q2 है वित्य इस्थितर्ता रिपोर्ट के संदर्ब में निमलिखित घतनों पर विचार कीजे वित्य इस्थितर्ता रिपोर्ट जो एक अर्धवार्शिक रिपोर्ट है मतलब 6 महा में आ जाती है और इसे राश्ट वित्य सूचना प्राधिकर्ण द्वारा जारी किया जाता है तो पहला तो correct है वित्य इस्थरता रिपोर्ट जो है वो अर्धवार्शिक प्रकाशन है और इसे राष्ट वित्य सूचना प्राधिकरन द्वारा जारी नहीं किया था दूसरा statement गलत है तो इसका आंसर हो जाएगा one only के वलेक सही है तो देखे वित्य इस्थरता रिपोर्ट जो है एक अर्धवार्शिक प्रकाशन है जो भारत की वित्य प्रणाली की इस्थरता का समगर मुल्यांकन प्रसुत करती है इसलिए पहला correct है और इसे भारति रिजर्बेंक RBI द्वारा प्रकाशित किया जाता है इसलिए दूसरा सही नहीं है तो RBI द्वारा प्रकाशित किया जाता है राष्टि सूचना प्राधिकन द्वारा नहीं है कुश्चन no.3 है आकांशी जिला कारिक्रम के से संबंदित निमलिखित विश्यों पर विचार कीजे स्वास्त एवं पोशन वित्य समावेश एवं कौशल विकास सिक्षा अब बताईए उपरोक्त विश्यों में से किस या किन विश्यों पर आकांशी जिला कारिक्रम जो है वो आधारित है देखिए आकांशी जिला कारिक्रम जो है इन सभी विश्यों पर आधारित है शिक्षा पर वित्य समावेशन और कौशल विकास और स्वास्त और पोशन त प्रशी एवं जल संसादन और वित्य समावेश एवं कोशल विकास बुनियाधी आधारबूर धाचे पर केंद्रित है। अगर अच्छे से देखी होगी तो इस कॉश्चन को करेक्ट कर ले जाओगे मांडू फेस्टिवल जो है तमिलनाडू की सरकार का नहीं है गलत है MP का यह मद्ध प्रदेश का है और इसका उद्देश मांडू सहर की मिश्रित एतिहासिक धरोहरो और सांस्कृति को आधनिक जी लाइट नहीं करता है यहाँ देखना जरूर कि सही नहीं है पूशा है सही है पूशा है वना पूरा कुश्चन उड़ जाएगा इसकी वैसे तो मध्ध प्रदेश के मांडू सहर में 28 दिसंबर 2019 से एक जन्वरी 2020 तक मांडू महतसब के पहले संस्क्रण का आयोजन किया गया मांडू महतसब का आयोजन मध्ध प्रदेश परिटन बोर्ड द्वारा किया गया है इसने पहला हो गया गलत और इसका उद्देश मांडू सहर की मिश्रित एतिहासिक धरोहरो और संस्क्रती को आधुनिक जीवनतता प्रदान करना है और मांडू उटसब खोजने में खो ज जाओगे तो मनी एप के संदर में निम्लिखित कतनों में से कौन सा जो कतना है वो गलत है मतलब सही नहीं है तो इस एप द्वारा मोबाइल फोन के कैमरे का उपियोग करके करन्सी नोटो को स्कैन किया जा सकता है और यह है एप्लिकेशन जो है केबल हिंदी भाशा ओडियो इंग्लिस भी है हिंदी इंग्लिस दोनों है और इस एप के इस्तमाल के लिए इंटरनेट की आवश्यक्ता नहीं है गलत है और यह आर बी आई ने लॉंच किया एप द्रश्टी बाधितों के लिए यहां के बल पहला सही है अपने को गलत ढूंडना है तो इसका आंसर हो ज इसका पूरा फोर्म है यह फुल फोर्म है मनी मोबाइल एडेड नौट इंटिफायर मनी लॉंच किया है इस एप्लिकेशन दोरह मोबाइल फोन के केमरे का ओप्योंग करके करंसी नोटों को सकेन किया जा सकता है और यह एप्लिकेशन हिंदी और अंग्रेजी दोनों करने के बाद यह ओफ-लाइन मोड में काम करती है क्योंकि इंस्टॉल करने के लिए तो आपको इंटरनेट की आवश्क्ता पड़ेगी न एक बार जैसे इंस्टॉल हो जाती है फिर इसको इंटरनेट की आवश्क्ता नहीं है कुश्चन नमबर 6 है नागरिक्ता संसोधन कानू कानून C.A.A. के खिला प्रस्ता पारित कर दिया है वो केरल ऐसा करने वाला देश का पहला राज मोड़ेगी नागरिक्ता संसोधन कानून CAA के खिलाब प्रस्ताब पारित कर दिया है उलेखनी है कि केरल ऐसा करने वाला भारत का पहला राज़पन गया है केरल के मुख्यमंतरी पिनरे विजयन ने प्रस्ताब पेश करते हुए मांग की थी कि किन सरकार इस कानून को बापस ले ले मुख्य मंत्री पी बिजयन ने हाल ही में घोशना की थी कि सरकार, संसोधित, नागरिक्ता कानून और राज्ट जनसंख्या रेजिस्टर, NPR को अपने राज में लागू नहीं करेंगे और केरल बिधान सभा में इस प्रस्ताब का कई बिपक्षी दल ने भी समर्थन किया है, उमीद हो केरल ये कैपिटल है तिरवन्तपुराम और केरल में सबसे अच्छा सेक्ष रेशियो और सबसे अच्छी लिट्रेशिया कोश्य नमबर सेवन है निमलिखित कत्नों पर विचार कीजे हाल ही में केरल वन अनुसंधान संस्थान के बैग्ज्यानिको ने अक्रामक पौधो पर एक अध्यन किया है और अध्यन बताता है कि इस परजाती द्वारा उत्पादित एलोलो केमिकल्स मूल परजातियों के अंकरण और विकास को प्रतिकूल रूप से प्रभावित करता है तो करेक्ट हैं दोनों के दोनों स्टेट्मेंट अभी हाल ही में केरल अनुसंधान संस्थान केरल फोरेस्ट रिसर्च इंस्टिट्यूट ने एक अध्यन किया है अक्रामक पौधों पर एक सोध किया है और यह अध्यान बताता है कि कुछ परजाती जो है एक chemical को उत्पादित करती है अलेलोग chemicals और यह जो chemical है वो परजातियों के अंकरण और उनके विकास को पर्तिकूल रूप से जो है प्रभावित करता है एक उत्पाद है यह एलूलू केमिकल्स तो इसका अंसर हो जागा अपसर नमबर सी ए और एक और दो दोनों सही हैं तो देखें केरल के वन और वन जीब विफाग द्वारा वाइनायड वन जीब अभ्यारण सहित को नियंतरित करने की योजना पर कार किया जा रहा है केरल वन अनसंधान संस्थान केरल फोरेस्ट इसर्च इंस्टिट्यूट के बैग्यानिकों ने अकरामक पोधो पर एक अध्यन किया है जिसमें बताया गया है कि इस परजाती द्वारा उत्पादित एलेलो केमिकल्स मूल परजाती के अंकरण और विकास को प्रतिकोल रूप से प्रभावित करता है कुश्चन नमबर एट है सांसद आधर्स ग्राम योजना के संदर्ब में निमलिखित कतनों पर विचार कीजिए देखे हाल ही में जारी आधरित आखडों के अनुसार सांसद आधर्स ग्राम योजना के चोथे चरण के अंतरगत 31 अक्टूबर 2019 तक केवल 252 सांसदों नहीं ग्राम सभाव को आधर्स ग्राम योजना के लिए चुना है अब यह जो योजना है इस योजना की घोशना प्रधान मंत्री दवारा 11 अक्टूबर 2014 को लोक नायक जैप्रकास नारण के जन्व दिवसकी वर्स गांट के अपसर पर की गई थी तो जैप्रकास नारण ही है लाल बहादुर सास्त्री है देखे जैप्रकास नारण के बड़े पर ही की गई थी 11 अक्टूबर 2014 को दूसरा स्टेट्मेंट करेक्ट है और यह पहला स्टेट्मेंट भी करेक्ट है 31 अक्टूबर 2019 तक केवल 252 जो सांसद है वो ही आधर्स ग्र ग्राम योजना के चोथे चरण के अंतरगा 31 अक्टूबर 2019 तक केवल 252 सांसदों ने ही ग्राम सभाओं को आधर्स ग्राम योजना के लिए चोना था इस योजना की जो घोशना है प्रधान मंत्री द्वारा 11 अक्टूबर 2014 को लोक नायक जय प्रकास नारण के जन दिवस की वर्स गांट के अबसर पर की गई थी योजना के अंतरगा सभी लोक सभा सांसदों को हर साल एक ग्राम सभा का विकास कर उसे जनपद की अन्य ग्राम सभाओं के लिए आधर्स के रूप में प्रस्तुत करना था साथ ही राजसभा सांसदों को अपने कारिकाल के दोरान कम से कम एक ग्राम सभा का विकास करना था अब देखे इस योजना का जो उद्देश है चैनित ग्राम सभाओं को क्रशी स्वास्त साब सफाई आजे विका परियावरन सिक्षा आदी छेत्रों में ससक्त बनाना था इस योजना के अंतरगत प्रतिएक सांसत को वर्ष 2019 तक 3 और 2024 तक पांच ग्राम सभाओं का विकास करना था और अभी चल लए है 2019 तो इस टेटमेंट बना के लग से पूछ लेगा 2019 तक 3 और 2024 तक 5 ग्राम सभाओं का विकास करना है कुश्चन नमबर 9 हाल ही में किस राजिकी सरकार ने सैट कॉम टेक्नीक क्या होती है यह सैटिलाइट कॉम्निकेशन टेक्नलोजी सैट कॉम का उपयोग सुरू किया है किसने सुरू किया है उत्तर प्रदेश नहीं है अब बताए किसने सुरू किया है चले एक और प्रदान योजनाओं के बारे में जगरुकता पैदा करने के लिए बड़े पैमाने पर उपग्रह संशार टेक्नीक सैटलाइट कॉम्निकेशन टेक्नलोजी सैट कॉम का उपयोग सुरू किया सैट कॉम टेक्नीक होती क्या है प्रत्वी पर विभिन इस्थानों के बीच तो पूर्ण भूमी का निभाता है तो सैटलाइट कॉम्निकेशन टेक्नलोजी सुरू कर रहा है उपयोग कर रहा है इसका राजस्थान सरकार केंद्रिय उपकरण पहचान रेजिस्टर के संबंध में नमलिकित कतनों में से कौन सा कतन सही है हाल ही में संचार मंत्राले के दूर संचार विभाग द्वारा केंद्रिय उपकरण पहचान रेजिस्टर नामक पोर्टल की सुरुवाद की गई है और भारत सरकार द्वारा है पॉर्टल दिल्ली राष्ट राजधानी शेत्र के लिए फ्रारंब किया गया है तो केंद्रिय उपकरण पहचान रेजिस्टर के संदर में करेक्टन दोनों के दोना इसका अंसर हो जाएगा एक और दो सी तो देखिये हाल ही में संचार मंत्राले मिनिस्ट्री आफ कॉम्निकेशन के दूर संचार विभाग डिपार्टमेंट आफ टेली कॉम्निकेशन दोरा केंद्रिय उपकरण पहचान रेजिस्टर सेंट्रल एकुप्मेंट आइडेंटिटी की रेजिस्टर C.E.I.R. नामक पॉर्टल की सुरुवात की गई है और भारत सरकार द्वारा यह है पॉर्टल दिल्ली राष्ट राजधानी शेतर के लिए प्रारंब किया गया है केंद्रिय उपकरण पहचान रेजिस्टर को सबसे पहले सब्टेंबर में 2019 में महरास्ट के और अब है दिल्ली राष्ट राजधानी शेतर की बारी अब देखें क्या है केंद्रिय उपकरण पोर्टल क्या है केंद्रिय उपकरण पहचान रेजिस्टर पोर्टल तो केंद्रिय उपकरण पहचान रेजिस्टर पोर्टल के माध्यम से दिल्ली राष्ट राजधानी श और फिर मोबाइल का पता लगाने में सहस्ता के लिए पुलिस के साथ संबंद्र डेटा को साज़ा करना, चोरी या खोई हुए मोबाइल फोन को पुना अनब्लॉक करना, और सभी मोबाइल नेटवर्क पर ऐसे मोबाइल की सेवाओं को ब्लॉक कर देना और इस पोर्टल की ज प्रशन थे लेकिन अगर देखा जाए तो इसमें 20 से 25 प्रशन निकलेंगे जो स्टेट्मेंट वाले हैं इंपोर्टन्ट है तो भी बोला था छे से साथ सेगिंड में हो जाता एक कॉश्चन तो देखें एक सो उडंचास दिन जो हैं वो सेस हैं अगर देखा जाए तो एक सो स्टुडेंट होते हैं आप थीजों हैं कर लोगे तो हरवें ना था कर दोघकिस करते रहो थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहो कि जैसे दस यहां से पढ़दे यह तो झुड़े रहीए धन्यबाद